जी हाँ, तस्वीर में आप देख रहे हैं Monu यादव को, जो आज के तारीख में काफ़ी हाईलाइटेड हो चुके हैं। ये आरती के पति हैं आज के तारीख में, और सबसे पहले ये छोटू के मंझले भाई हैं। ये मंझला भाई कई वर्षों से पंजाब में रहकर कमाई कर रहा है, जो अपने परिवार को चला रहा है। इनका परिवार गरीब परिवार है, इनका पिता किसान है और पंजाब में रहकर अपना कमाता है, पैसा घर भेजता है, जिसके कारण यह घर चल रहा है। घर की स्थिति को दिखा दीजिए, ये देख लीजिए, खप्पड़ का घर है, ये स्थिति में रहते हैं। ये उमेश यादव कोई करोड़पति नहीं है, कोई अरबपति नहीं है, जो है यही सब है, इनका संसार यही है। Monu यादव जी, आपने शादी किया आरती से, क्या सोचकर शादी किया?
जी <clears throat> सोच कर किए, सोच कर के शादी किए। मतलब सब आए थे जब बाहर से, हमको पहले पता नहीं था। जब आए तो तो गांव समाज का सबके रजामंदी से बोले, मतलब सब निगेटिव सोच रहे थे, ऐसे वैसे बोल रहे थे सब।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो पापा हमको बताएं कि गांव समाज जब बैठे थे सब, मतलब सब निर्णय लिया है कि मतलब मनु का शादी करा दो।
हम्म। हम्म।
तो हमसे पूछे तो हम बोले ठीक है, जैसे आप लोग सोचेंगे वैसे कर लेंगे। तो इसीलिए हम लोग मतलब शादी किए।
हम्म। अच्छा, आप पढ़ाई कहाँ तक की हैं?
छः क्लास तक।
उसके बाद पढ़ाई छोड़ दिया?
हाँ, मजबूरी आ गया था, पैसे का बहुत कमी था इसीलिए।
छोड़ने के कारण? हम्म। छोटू को आप पढ़ा रहे थे?
हाँ, उनको पढ़ा रहे थे हम।
पैसा भेजते थे?
हम्म।
आप तो शादी कर लिए हैं, क्या खुश हैं आप शादी से?
देखिए, खुशी के लिए तो बवाल हो रहा है, खुशी भी है गम भी है, लेकिन किसी को मतलब गम नहीं दिख रहा है अंदर का।
हम्म।
सबको एक मुस्कान के मतलब पीछे पड़ा है कि भाई मतलब डेथ हो गया है, इनको मतलब शादी होके खुशी हो रहा है, इतना हो रहा है, पागल भाई है ऐसे वैसे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सबको मतलब खुशी दिख रहा है, गम नहीं दिख रहा है।
अच्छा, गम नहीं दिख रहा आपके परिवार का।
हम्म।
गम को भरने के लिए, न्याय के लिए शादी किया।
अच्छा, ये बताइए मनु जी, आपने मुस्कुराया और आपके मुस्कुराहट को ऐसा दिखाया जा रहा है कि आप आरती से शादी करके बहुत खुश हैं और आपका प्लान बहुत दिनों से चल रहा था कि हम आरती से शादी करेंगे। इस ये कितनी सच्चाई है इसमें?
ये सब गलत है, ये सब बात गलत है कि हमको पते नहीं था।
हम्म। हम्म।
हम बाहर में रहते थे। जब छोटू का मतलब अथी डेथ हुआ था तो आए थे हम, दो दिन के बाद आए थे।
हम्म। हम्म।
तो उसके बाद जो सब जो भी काम कुम होते हैं, काम कुम करके फिर हम पंद्रह बीस दिन के बाद चले गए थे।
हम्म। अच्छा,
उसके बाद चार महीने पाँच महीने के बाद आए हैं।
आप पाँच महीने के बाद आए यहाँ पे?
हाँ, घर में हम नहीं थे।
अच्छा, आरती से पहले बात हुई आपको फ़ोन के ऊपर कभी?
तो हाँ, तो जैसे घर का समाचार और पूछते थे, बात होता था, ऐसा बात नहीं है।
अच्छा, नॉर्मली बात होती थी आपकी?
हाँ हाँ, नॉर्मली बात होते थे, ऐसा बात नहीं।
हम्म। कभी आपने सोचा था कि शादी मेरी उससे होगी?
ना, शादी उदी का बात नहीं होता था, क्योंकि तो उस टाइम हम तभी मतलब उतना बात उतना ही करते थे।
हम्म। अच्छा, ये बताइए आप, छोटू प्यार करता था, हाँ, और उस उस लड़की से आपने शादी कर लिया, कैसा अपने आप में लगता है आपको?
हम्म। देखिए, हम वैसे तो अपने आप को मतलब पूरा अथी हो रहा है महसूस पूरा
हम्म।
कि नहीं करना चाहिए था, लेकिन सामाजिक दबाव, परिस्थिति ऐसी घर की आपके।
हाँ नहीं करना चाहिए था, लेकिन हाँ सामाजिक दबाव उसके बाद हाँ घर के स्थिति ऐसे आ गए थे कि मतलब करना पड़ा। जैसे मान लीजिए हाँ मतलब शादी नहीं करते, जैसे अगर मेरा भाई का शादी हुआ रहता ना, नहीं करते।
हम्म हम्म
एक तो शादी नहीं हुआ था, फिर गाँव समाज बोलने लगे, अगर शादी होता तो फिर नहीं करता, फिर भावो होती वो।
हम्म हम्म
तो शादी नहीं हुआ है तो मतलब किस तरह का भाव है वो।
हम्म हम्म हाँ, वो तो सच्चाई है, प्यार क्या, प्यार सब लोग करते हैं।
एक प्यार, हाँ प्यार किया था ना, प्यार मतलब ये ये नहीं कि प्यार चला जाएगा, शादी करने के बाद भी उनका प्यार ही रहेगा।
हम्म हम्म
ये छोटू से शादी, आरती शादी इसलिए किया कि छोटू को जो हत्या हुआ है उनको न्याय दिलाने के लिए इस घर में आरती से शादी ये मनु सोच
हम्म।
हाँ।
के कर लिया कि इस घर में रहेगा। और छोटू
आपने आपने अपने पिता किया,
हाँ पिताजी के गाँव समाज के रजामंदी।
सुनने में आया था कि आपकी शादी कहीं लगने वाली थी, आपकी शादी होने वहाँ अच्छा लगी हुई थी।
हाँ लगी लगी हुई थी तो हाँ तो वहाँ पे मतलब दस पंद्रह दिन बचा था तो मेरा भाई डेट कर गया उस बीच में।
जो लेन देन हमसे किया था वो जो लेन देन हम
अच्छा, मतलब भाई शादी जो करने वाले थे, मतलब कि छोटू के डेथ से पहले सब चीज बातचीत हो चुकी थी।
जी बिल्कुल सब कुछ कपड़ा उपड़ा सब खरीद लिए थे,
हाँ सब
हाँ।
टेंट उंट हर चीज़ का पैसा दे दिए थे, टेंट गिरा भी दिया था दरवाजे पर। यानी सत्ताईस क्या कहते हैं सत्रह अठारह को शादी होता और छः तारीख का छोटू का डेट हुआ है।
हम्म। अच्छा।
तो जो लेन देन हमसे किया था वो जो है तो उनको लेन देन हम वापस कर दिए।
हम्म।
वो अपने खुद मांग लिए। वो बोला लड़की वाला कि देखिए हम जो लेन देन आपसे किए हैं, आ, मतलब सामान दिए हैं, उस सामान हमको लौटा दीजिए, मेरा बेटी का और कहीं शादी हो जाएगा, लेकिन अब जो लड़की आरती इस घर में आए हैं उनका शादी कौन करेंगे।
हम्म।
इस सम, मतलब समझ करके वो बोला कि समधी जी जो मेरा कपड़ा और जो बाकी सामान दिए हैं हमरा लौटा दीजिए, हम उनको लौटा दिए।
ये जो मैं दिखा रहा हूँ Monu यादव को, इसके पीछे कहानी यह है। सबसे बड़ी बात, पहले ये कम पढ़े लिखे हैं, सिक्स क्लास में तक ही पढ़ाई किए हैं। ये जो मुस्कुराए हैं वो इनकी मुस्कुराहट नहीं थी। अच्छा एक मुझे बताइए, एक वीडियो में आप मुस्कुरा रहे हैं, उस मुस्कुराहट के पीछे क्या कहानी है?
देखिए वो मुस्कुरा रहे हैं तो मतलब मुस्कुरा रहे हैं जो कि वैसे मीडिया वाले वो जिसमें उसमें जैसे मीडिया वाले ही भाई थे तो वो लोग ऐसे बात कर रहे थे, मजाक वाला बात कर दिए थे।
वो मोमेंट क्या था उसमें, मोमेंट क्या था वो? हाँ।
वो बोले कि हम वीडियो नहीं बना रहे हैं।
हम्म। अच्छा, वीडियो नहीं बना रहे, झूठ बोले आपसे।
हाँ हाँ तो ऐसे वो मतलब सब कैमरा चालू था, हमको पता नहीं था, तो ऐसे मजाक वाला बात बोला।
हम्म। आ, आपने अच्छा मजाक वाला बात बोला, उस पर आप मुस्कुरा दिए,
हाँ हाँ उस पर हम हंस दिए। ठीक है ना, हाँ उस पर हंसे थे।
उस पर हंसे थे।
तो ये नहीं कि अब वो हमसे सवाल कर रहा था तब हंस दिए ना, वो कोई मजाक वाला बात बोले थे कि हम हंस दिए।
अच्छा। अच्छा, आप
और वो हंसी को लेकर के मतलब इतना वायरल कर दिया कि भाई का गम ना है, भाई भाई का गम भूल गया इतना जल्दी, अभी पाँच महीना अभी नहीं हुआ है।
हम्म।
मान लीजिए आप ही बताइए, कोई भी ऐसा भाई होगा कि मतलब गम भूल सकता है?
हम्म। नहीं, ताउम्र नहीं भूलेगा वो, जो अप, अपने से छोटा होगा तो और नहीं भूल पाएगा लोग, चूँकि करीब वही होता है।
तो दूसरा जैसे आप क्या बताएंगे उसको, हम कितना प्यार करते थे हम क्या बताएंगे, दूसरे को बताएंगे तो कोई विश्वास ही नहीं करता है।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा ये बताइए, अच्छा ये बताइए मनु जी, आपके घर में कुछ पत्रकार लोग आए और अ, क्यों उन पर आप उग्र हो गए थे आप?
अंदर में क्या चल रहा है नहीं चल रहा किसी को पता है। हम्म।
जैसे कि देखिए गुस्सा नहीं होते तो एक पप्पा है जो कि मतलब थोड़ा चीनी शुगर है, वो तुरंत ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, तो इन्हीं को शांत कर रहे थे, उसी में कुछ उल्टा पुल्टा इधर से भी उधर से भी बोल दिया, इधर से भी बोल दिए।
हम्म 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 हम्म।
हाँ, इसी में हो गया बस।
वो जबरन आपके घर में घुसे थे क्या? वो लोग ज़बरदस्ती कर रहे थे क्या न्यूज़ के लिए?
देखिए हम लोग जैसे कि बोल दिए थे कि दो दिन तीन दिन पहले कि बैट नहीं देंगे अब, क्योंकि हंगामा हो जाता तो क्या फ़ायदा, कोई भी अगर प्यार से लो तो कोई बात नहीं।
हम्म अच्छा। हम्म हम्म हम्म
तो बोल दिए थे, फिर भी आए थे।
ज़बरदस्ती।
हाँ, ज़बरदस्ती आए थे, किसी को बुलाए नहीं थे, ऐसे आए थे।
हम्म हम्म
तो फिर भी चलो हम लोग सामान से बैठाएँ, ऐसा बात नहीं है कि फिर भी पापा का तो आप लोग को पते होंगे कि पापा का दिल कितना मतलब अति भोला है कि मतलब किसी का भी बात में आ जाता है।
हम्म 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 हम्म
फिर भी बैठाएँ तो बोला कि चलो दो मिनट का वेट लेते हैं, दो मिनट बात करना है सिर्फ बस।
हम्म हम्म
तो वही दो मिनट के चक्कर में इतना मतलब हो गया हंगामा।
हंगामा हो गया।
हम्म।
पंजाब में कब से काम कर रहे हैं आप?
हम 2012 की तेरह से कर रहे हैं।
पंजाब में रहते हैं आप, वहाँ काम क्या करते हैं आप?
राइस मिल में काम करते हैं।
अच्छा, कितना कमा लेते हैं महीना में आप?
महीना में शुरू में तो कमाते थे आठ हज़ार नौ हज़ार, अभी पंद्रह सोलह हज़ार कमाते हैं बस।
हम्म बस और उसी पैसा से आपका घर परिवार चल रहा है।
हाँ।
जी हाँ, महज पंद्रह सोलह हज़ार कमाने वाले Monu yadav और चला रहे हैं अपना घर। और लोग यहाँ पहुँचते हैं, मीडिया पहुँचते हैं, यूट्यूबर पत्रकार पहुँचते हैं, कमाते हैं लाखों रुपया। बताइए, इनको ताउम्र यही काम करना है, अपना जीवन चलाना, परिवार चलाना है। क्या लड़का गलत है? Monu yadav गलत है? कहाँ से खुशी झलक रहा है इनके अंदर? हाँ, इन्होंने अपना भाई खोया, बचपन से कमाने पंजाब गए हैं, ये लौटे थे, समाज की बातें हुई, शादी कर लो, तो शादी कर लिए। पहले से कोई प्लान नहीं था। और गांव में होता ही अक्सर यही होता है, जब कोई बड़ा बुजुर्ग कह रहा होता है तो उसका बात मानना होता है, क्योंकि ये इनके हाथ में नहीं होती चीज़ें। कर लिए शादी तो क्या गुनाह कर लिए ये। लेकिन सवाल यह है, हम अक्सर लड़ाई लड़ रहे हैं छोटू के न्याय के लिए। ये भी जो शादी की है ना, छोटू के न्याय के लिए शादी की है क्या जी? हाँ,
जी, ये सच बात है, छोटे के लिए ही शादी किए हैं।
छोटू का केस कमज़ोर ना हो इसलिए
हाँ, केस कमज़ोर ना हो इसीलिए शादी किए हैं।
शादी किए हैं ये, ताकि आरती को भी सपोर्ट मिल जाए।
हाँ। मेरे तरफ से उनको भी सपोर्ट मिल जाएगा और हमको भी मिल जाएगा सपोर्ट, ताकि हम दोनों लड़ेंगे केस।
अबला केस लड़ेंगे। पहले आरती अकेले थी, आज उसके साथ Monu yadav खड़ा है और ताउम्र खड़ा ही रहेगा, क्योंकि अब पति है। आप क्या माफ़ करेंगे नौ हत्यारों को?
जी देखिए, जो कातिल है उसको तो नहीं करेंगे माफ़।
नहीं करेंगे माफ़, सजा देंगे आप उनको।
हाँ हाँ, सज़ा देंगे।
कभी सोचते होंगे उनके परिवार पर क्या बीत रहा होगा।
लेकिन वो लोग हत्या करने से पहले ये सोचे थे कि मेरे परिवार पर अभी क्या बीत रहा है, क्या बीतेगा, तो उस तरह हम कैसे सोचेंगे अभी।
ये है सवाल का जवाब। और ये है Monu yadav जो लड़ रहे हैं लड़ाई अपने छोटे भाई के लिए, और इन्हें गलत मत प्रेजेंट करें, प्रस्तुत करें। चूँकि Monu yadav ने सेक्रीफाइस किया तब आरती को अपनाया। कितना दिल में बीत रहा होगा इसकी दिल की बात मैं नहीं बता सकता हूँ। लोग कहते हैं ये खुश है, कैसे खुश हो जाएगा भाई, कैसे खुश हो जाएगा? इनके घर में मातम है, माँ बीमार, पिता बीमार, कमाने वाला कोई नहीं, कमाने वाला ये जाते, पिता भी कुछ कुछ काम करते हैं गांव में रह के, बेचारा बाहर में रहता है। क्या स्थिति है? अगर रोजगार बिहार में होता तो Monu yadav भी बिहार में रहता, लेकिन बेरोजगारी का आलम इतना चरम सीमा पर है कि बेचारा Monu yadav को बाहर में कमाना पड़ता है और कमा के पैसा भेजा, घर चल रहा है। ये लड़का को कहते हैं आप लड़का गलत है, हाँ ये मासूम लड़का गलत है, इसको बदनाम कर रहे हैं आप लोग, शर्म कीजिए। कुछ पत्रकार लोग आए, ज़बरदस्ती सवाल करने लगे। आप हमसे ज़बरदस्ती कीजिएगा, आपको छोड़ देंगे क्या? ये तो छोड़ दिया, हम सीधे छेप देंगे। किसी भी परिवार के इज्जत का मजाक उड़ाना गलत है। यहाँ पर माजरा नहीं चल रहा है। अपना भाई खोया है इसने, शादी किया परिवार दबाव में, खुशी शादी नहीं किया इस लड़का ने। जो इसके मुस्कुराहट को बदनाम कर रहे हैं, मुस्कुरा दिया। कुछ तथाकथित वकील, कुछ तथाकथित समाज सेवी लगे पड़े हैं कि देखो कितना लड़का खुश हो रहा है, कितना वो हंस रहा है, कितना बोल रहा है। पहले से ये परिवार प्लान किया हुआ था, पहले से आरती प्लान की हुई थी कि शादी रचानी है। समाज कहाँ जा रहा है हमारा? भाई खोया है, हत्या हुआ है, मर्डर हुआ है, कोई कैसे खुश हो सकता है? कोई खुश नहीं। घर में पूरा मातम पसरा हुआ। छोटू का केस कोर्ट में है, चल रहा है। नौ लोग आरोपी है, जिसमें सात लोगों ने बेल फाइल किया, बेल रिजेक्ट कर दिया गया। चार लोगों ने बेल फाइल किया है पटना हाई कोर्ट में, अभी लंबित है और ये चल रहा है। छोटू के केस से जुड़ा रहे हैं हम लोग, छोटू से जुड़ा हुआ आपको अपडेट देते रहेंगे। ये लड़ाई छोटू के न्याय के लिए, ना कि आरती की लड़ाई चल रही है। अब इस लड़ाई में Monu yadav भी शामिल हो गए हैं। आरती, मनु और उमेश यादव अब लोग लड़ रहे हैं। आप लोग इस परिवार को सपोर्ट करें, नहीं कर सकते हैं मनी से सपोर्ट तो भरवली सपोर्ट करें, गलत कमेंट ना करें। अब इनकी आरती पत्नी है, अब पति को पत्नी के बारे में उल्टा पुल्टा बोलिएगा तो लड़ाई तो होबे करेगा। का जी?
जी बात सही है, वो प्राइवेट, हाँ वो अपना फैमिली मैटर हो गया अब।
हाँ? अब तो पत्नी है, आप कुछ बोले कोई कुछ छोड़ दीजिएगा?
नहीं।
हाँ क्या क्या कीजिएगा आप?
देखिए आप देखिए जो बोलेंगे उस तरह का मतलब जवाब देंगे, जो जिस हाँ जो जिस तरह करेगा उस तरह का हम मतलब इधर से करेंगे।
हम्म जवाब देंगे ना? पति का फर्ज निभाएंगे आप।
हाँ।
आप पूर्ण रूपेण से पत्नी मान चुके हैं उसे अब उसके आगे जो भी अड़चन आएगी अब से दूर करेंगे आप, खुश रखेंगे ताउम्र।
हाँ। हाँ दूर करेंगे।
खुश रखेंगे।
जो हो सकता है आपसे, जैसे आपके पिता ने आपके परिवार को खुश रखा, आपकी मम्मी को खुश रखा, उस तरह से आप आरती को खुश रखेंगे।
जी जी। जी जी।
क्योंकि आरती के ऊपर कई तरह के दबाव हैं।
बहुत दबाव है।
आरती के ऊपर नौ परिवारों का दबाव है। नौ परिवार ऐसे परिवार जिसमें आरती के माता हैं, आरती के पिता हैं, आरती के भाई हैं, आरती के जीजा हैं, बहनों हैं और लोग हैं।
हम्म।
कितना दबाव उस लड़की के ऊपर है ना।
बात सही है जी।
एक लड़की इतना दबाव झेल रही है। लोग कहते हैं कि आरती शातिर है, आरती खिलाड़ी है। अरे भैया ये घर देखिए इनका, देखिए वो चूल्हा देखिए, इसमें खाना बनता है इनका घर में। ये देखिए यहाँ पे आरती के प्लान करेगी, हाँ करोड़ रुपये कमा रही है यहाँ पर बैठकर। सब पूरा परिवार बाहर रहता है, कमाने जाता है, इस स्थिति में रहता है। आप देख रहे हैं लाइव तस्वीर छोटू के घर से, रहड़िया गांव से। मैं आपको दिखा रहा हूँ ये स्थिति क्या है। monu yadav का मुस्कुराना, वो मुस्कुराहट नहीं, आपसी बातचीत थी। तुच्छ पत्रकारों भड़कना वो तुच्छ के लायक है। अगर हम उसको जगह पर रहते ना, हम सीधे छेप देते हैं। वो तो monu yadav था, कुछ नहीं किया। तुम किसी घर में घुसोगे, भाई बहन करोगे, तुमको छोड़ दिया जाएगा जी। हाँ, कोई नहीं माफ़ करेगा, कोई नहीं माफ़ करेगा। वीडियो वायरल की सब जगह, किसी को बदनाम कर दीजिएगा जी। शादी किया है, गुनाह किया है क्या? हाँ, डंके पर चोट पर शादी किया है। छोटू किस लिए गया था आरती से मिलने के लिए? डंके पर चोट से मिलने के लिए गया था। आरती ने बुलाया था, परिवार वालों ने बुलाया तब मिलने के लिए गया। लड़की प्रेम करती थी, प्रेम में किसी की हत्या कर दोगे तो जायज हो गया है? रात में ट्रेन चलेगी, प्लेन उड़ेगी, कोर्ट खुलेगी, नेता लोग भाषण देंगे रात में, क्रिकेट मैच चलेगा, तो क्या एक आशिक अपने प्रेमिका से नहीं मिल सकता रात में जाकर? गलत कब से हो गया? गलत तब होता छोटू जाकर उसका रेप करता, बलात्कार करता, तब गलत होता, तब उसकी हत्या करता। हमें भी कहते कि हत्या, इस रेपिस्ट को सजा दो, फांसी दो, लेकिन ऐसा कोई बात नहीं था। मिलने के लिए गया, मार दिया गया। नौ लोग दोषी है, सजा होनी चाहिए। ये पूरी बातचीत जो है छोटू के परिवार का कहना है। प्लीज़ शेयर कीजिए। धन्यवाद।
राजनंदिनी ज्वेलर्स, जहां है हॉलमार्क ज्वेलरी, सोने और चांदी के गहने। आपके लिए हम लाए हैं ट्रेडिशनल ज्वेलरी के साथ साथ आधुनिक डिजाइन के बेहतरीन आभूषण। बीआईएस द्वारा प्रमाणित हॉलमार्क गहने होलसेल रेट में खुदरा खरीदें। Rajnandini jewellers, Johari complex, Bakarganj, Axis bank ATM के सामने, पटना।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।